Hi guys, welcome to the channel. So अब हम पढ़ेंगे PEAS property of an agent. अब देखो रैशनैलिटी जो है फोर मेन क्राइटेरिया पे डिपेंड करती है, that is PEAS प्रॉपर्टी। अब पी, PEAS प्रॉपर्टी होती क्या है? P stand for performance measure, E stand for environment, A stand for actuators and S stand for sensors. ठीक है, अब देखो Performance Measure क्या कहता है? Performance Measure कहता है कि criteria of success for an agent, कि उसके लिए क्या चीज़ एक सक्सेस मानी जाएगी, ठीक है, वो हम Performance Measure में लेते हैं। बट Performance जो है वेरी कर सकती है बेस्ड ऑन द परसेप्ट, कि वो कैसे चीज़ें सेंस कर रहा है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग उसका Performance जो है वेरी कर सकता है। देन आता है Environment. अब जो Agent है, agents prior knowledge of environment, कि उसका Environment कैसा है, ठीक है, वो हम बताएँगे। सपोज एक अगर रोड पे ट्रैफिक है, ठीक है, तो ये एक गाड़ी का Environment है, ठीक है, कि ट्रैफिक है वहाँ पे आसपास, ठीक है, लाइट्स हैं, तो ये क्या है, उसका Environment है। देन Actuators, Actuators में क्या है, तुम्हारे पास जो भी तुम एक्शन परफॉर्म करोगे। Sensor, सेंसर मतलब वो चीज़ जो सेंस करेगा। अब लेट्स टेक एन एग्जाम्पल, जैसे मैंने यहाँ पे Agent टाइप दिया हुआ है इंटरैक्टिव इंग्लिश ट्यूटर, ठीक है, तो इंग्लिश ट्यूटर मतलब सपोज तुम ट्यूशन्स पढ़ने जा रहे हो, ठीक है। अब Performance Measure क्या होगा, उसके सक्सेस का मायना क्या होगा कि हाँ वो मैक्सिमाइज करे स्टूडेंट्स के स्कोर को, ठीक है, इन टेस्ट, ठीक है, ये होगा Performance Measure, ठीक है। अब Environment क्या होगा उसका, Environment क्या होता है, वहाँ पे स्टूडेंट्स होते हैं, टीचर्स होते हैं, ठीक है, ये Environment होता है, तो वही उसने लिख दिया है set of students and testing agency, ठीक है। अच्छा, Actuators हो गए, एक्शंस क्या परफॉर्म होंगे, जैसे एक्सरसाइज होगी वहाँ पे, मतलब एक्सरसाइज यानी, अ, सपोज टेस्ट होंगे, ठीक है, सजेशंस होंगे, करेक्शंस होंगे, तो ये सारी चीज़ें वहाँ पे होंगी। So display exercise, suggestion and correction, is that clear? Okay. अब Sensor, सेंसर आगे कोई भी एंट्री तुमने दे दी, ठीक है, तुम्हें इनपुट किन किन चीज़ों से मिल रहा है, लाइक कीबोर्ड हो गया, ठीक है, कोई भी एंट्री हो गई, ये तुम्हारे क्या हो गए, Sensors हो गए। Is that clear? अब ये तुम्हारी एक एग्जाम्पल थी। अगर मैं दूसरी एग्जाम्पल लूँ, यानी Agent टाइप लूँ, सपोज तुम्हारे पास टैक्सी ड्राइवर है, अब क्या क्या तुम्हारे सक्सेस के मायने होंगे, वो होती है Performance Measure, यानी सेफ होनी चाहिए, ठीक है, वो जो गाड़ी है, अब मोस्टली जैसे ऑटोमेटेड गाड़ी, गाड़ी होती है, वो इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखे बनाई जाती हैं, ठीक है, PEAS प्रॉपर्टीज़ को ही ध्यान में रख के वो बनाई जाती हैं। अब टैक्सी है, वो क्या है, सेफ होनी चाहिए, ठीक है, पहली बात तो। देन कंफर्टेबल ट्रिप होनी चाहिए। अब एक ड्राइवर जो है एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए कम पेट्रोल में मैक्सिमम प्रॉफिट ले रहा है, ये क्या है, उसका Performance Measure है, उसके लिए ये सक्सेस है, ठीक है। अब Environment क्या होगा उसका, कि रोड है, ठीक है, रोड क्या हो गई, Environment हो गई, उसके आसपास क्या है, ट्रैफिक है, ठीक है, और उसके क्लाइंट्स, ये हो गया उसका Environment, ठीक है। अब Actuators, Actuators क्या हो गए कि क्या क्या वो एक्शन परफॉर्म कर रहा है। स्टीयरिंग व्हील हो गया जिसकी वजह से गाड़ी जो है मूव कर रही है, एक्सेलेटर्स हो गए, हॉर्न्स हो गए, ठीक है, ब्रेक्स हो गई, तो ये सारे क्या है जिस वजह से एक्शन परफॉर्म हो रहे हैं। अब Sensors हो गए जिस वजह से वो इनपुट ले रहा है, सपोज कैमरास, ठीक है, स्पीडोमीटर, जीपीएस जिसकी वजह से वो डायरेक्शन शो कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें क्या हैं आपकी, मतलब ये सारी चीज़ें आती हैं PEAS पॉइंट में, PEAS प्रॉपर्टीज़ में। एक और एग्जांपल लेके चलें मेडिकल डायग्नोसिस में, ठीक है। अब उसमें क्या है, Performance Measure क्या हो गया, अच्छा उसके लिए सक्सेस क्या है कि हेल्दी पेशेंट हो, मिनिमाइज कॉस्ट लगे, कम से कम कॉस्ट लगे, ठीक है, और हेल्दी पेशेंट भी निकल के जाए, ठीक है। Environment क्या है, पेशेंट, हॉस्पिटल, स्टाफ, ये सारी चीज़ें होंगी, ठीक है। अब वहाँ पे एक्शंस क्या परफॉर्म होंगे, ट्रीटमेंट होगा, टेस्ट हो गए, डायग्नोसिस हो गए, ठीक है। ये अब ये Sensors क्या हो गए, Sensors हो गए, पेशेंट के कोई भी क्वेश्चंस हो गए, ठीक है, उनके आंसर्स हो गए, तो ये तुम्हारे क्या Sensors हो गए जिसकी वजह से एक्शंस जो है परफॉर्म हो रहे हैं। पेशेंट ने अपनी क्वेरी दी और उसकी वजह से एक्शंस जो है परफॉर्म हो रहे हैं। So guys this was it, PEAS point. अगर आपको ये नोट्स परचेज करने हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, go and purchase that and thanks a lot for watching this video.